पांच नवंबर को अमित शाह बिहार के मुजफ्फरपुर में एक बड़ी रैली करने जा रहे हैं और उसी दिन बेगूसराय में ब्राह्मण और भूमिहारों का महाजुटान होने जा रहा है, जहां एक तरफ अमित शाह एक नई तैयारी करेंगे, एक नई तरीके से रणनीति बनाएंगे कि किस तरीके से बिहार में चुनाव लड़ा जाए, वहीं दूसरी तरफ अमित शाह के सांसद के संसदीय क्षेत्र में एक बड़ा जुटान होने जा रहा है, भूमिहारों का, ब्राह्मणों का महाजुटान, और वो भी सांसद जो है जिनका संसदीय क्षेत्र है वो भी भूमिहार समाज से आते हैं और भूमिहारों के बड़े नेता हैं। और अब इसी पर विस्तार से चर्चा करेंगे कि एक तरफ अमित शाह का जो होगा हुंकार रैली और दूसरी तरफ ब्राह्मण और भूमिहारों का महाजुटान, ये क्या रंग लाएगा। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और पांच नवंबर को बिहार में दो बड़े कार्यक्रम हो रहे हैं। एक सबसे बड़ा कार्यक्रम होगा कि अमित शाह की मुजफ्फरपुर में एक बड़ी रैली होगी। इस रैली के माध्यम से अमित शाह मुजफ्फरपुर वैशाली को साधने का प्रयास करेंगे। एक तरीके से ये दिखाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी कितना मजबूत है, मुजफ्फरपुर में इनके सांसद हैं और उसके बाद वहां पर लाखों की संख्या में भाजपा कार्यकर्ता और भाजपा के तमाम सांसद जो है वो मौजूद रहेंगे। अमित शाह वहां से एक तरीके से नई रणनीति बनाएंगे। और वहीं दूसरी तरफ आशुतोष कुमार जो कि ब्राह्मण भूमिहार एकता मंच के संस्थापक हैं, वो बेगूसराय में ब्राह्मण और भूमिहारों का महाजुटान करने जा रहे हैं। वो भी एक राजनीतिक मायने होगा उसका भी, और वो भी जिस संसदीय क्षेत्र में ये जुटान होने जा रहा है वो संसदीय क्षेत्र गिरिराज सिंह का है। गिरिराज सिंह वहां के सांसद हैं, ये भी भूमिहार समाज से आते हैं और ये रहेंगे अमित शाह के कार्यक्रम में। और इनके संसदीय क्षेत्र में जो है आशुतोष कुमार एक भूमिहारों का, ब्राह्मणों का जुटान करेंगे और मंच से एक तरीके से एक नई रणनीति यहां भी बनेगी, एक नई रणनीति यहां बनेगी बिहार सरकार के खिलाफ, और यहां भी एक नई रणनीति बनेगी वो भी बिहार सरकार के खिलाफ। मतलब कि दोनों जो है रणनीति बनाएंगे। मुजफ्फरपुर में भी एक रणनीति बनेगी और एक रणनीति बेगूसराय में भी बनेगी। दोनों मंच से एक तरीके से ये इशारा करेंगे कि किस तरीके से बिहार सरकार को घेरा जाए, किस तरीके से बिहार सरकार के गलत नीतियों के खिलाफ जो है वो अपने आप को तैयार किया जाए। वहीं अमित शाह ये रणनीति बनाएंगे कि दो हज़ार चौबीस में किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को मजबूत किया जाए और भारतीय जनता पार्टी क्या-क्या जो है एजेंडा लेकर आएगी, किस एजेंडे पर काम करेगी, अमित शाह ये प्लानिंग करेंगे। हालांकि अमित शाह का ये पहला दौरा नहीं है, ये इनका जो है वो पांचवा या छठा दौरा है। इस तरह के कई दौरे उनके हो चुके हैं और लगातार अमित शाह के दौरे हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अमित शाह लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता बिहार में आकर कार्यक्रम करें। इसके पिछले महीने अगर देखिए आप तो जेपी नड्डा आएंगे, आए थे, उसके अगर पीछे देखें तो अमित शाह खुद आए थे और अब अमित शाह आ रहे हैं और इसके बाद फिर जेपी नड्डा आएंगे और इसी तरह के कार्यक्रम बिहार में होते रहेंगे ताकि भारतीय जनता पार्टी को मजबूत किया जाए। वहीं दूसरी तरफ आप देखें तो आशुतोष कुमार लगातार ये प्रयास कर रहे थे कि किसी तरीके से ब्राह्मण और भूमिहारों को एक मंच पर लाया जाए, क्योंकि ब्राह्मण और भूमिहारों को ये बताया जा रहा है कि आपकी संख्या कम है, राजनीतिक भागीदारी आपकी कम होगी और एक तरीके से आप देखें तो स्वर्णों पर जो है वो अधिकार भारतीय जनता पार्टी का है। और अमित शाह हो सकता है कि उस रैली का भी जिक्र करें, लेकिन करेंगे नहीं। और हम जिस तरीके से भूमिहार और ब्राह्मणों का बेगूसराय में जुटान होगा, 2024 की एक नई रणनीति वहां भी बनेगी। वहां ये तय होगा कि हमें किसको समर्थन करना है आने वाले समय में, या फिर अपनी राजनीतिक पार्टी एक बनानी है। और समर्थन भी जरूरी है, क्योंकि अगर समर्थन करेंगे तो एक तरीके से ये होगा कि अगर जिस पार्टी को हम समर्थन करेंगे वो पार्टी हमारे बारे में सोचेगी तब हम समर्थन करेंगे, और अगर हमारे बारे में नहीं सोचेगी तो फिर हम समर्थन नहीं करेंगे। आमतौर पर आपने देखा था कि कुछ दिन पहले आशुतोष कुमार ने तेजस्वी यादव को समर्थन किया था, बोला था कि अब भूमिहार जो है वो तेजस्वी यादव के साथ चलेंगे, राजद के साथ चलेंगे। लेकिन जैसे ही उन्हें लगा कि नहीं, अब राजद जो है वो हमारे बारे में नहीं सोच रही है, तो उन्होंने कहा कि अब हम समर्थन नहीं करेंगे। तो अब ऐसा एहसास हो रहा है कि हो सकता है कि आशुतोष कुमार भारतीय जनता पार्टी को भी समर्थन कर दे, लेकिन ये भी कहना जो है उचित नहीं होगा। हो सकता है ये भी कि वो अपनी पार्टी बनाए और 2024 में एक नई रणनीति बनाकर मैदान में उतरे। अब देखिए, दो बड़ा कार्यक्रम होगा, एक तरफ अमित शाह जो है वो अपनी पार्टी को मजबूत करेंगे और दूसरी तरफ आशुतोष कुमार अपने समाज को मजबूत करेंगे, और देखते हैं कार्यक्रम किसका सफल होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।